प्रग्नेंसी के दौरान महिलाओं को काफी सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है जिन में से एक है कप्स कप्स की वजह से बहुत सारी महिलाईं परिशान रहती हैं ये समस्या प्रग्नेंसी के हर महीने के साथ बढ़ती ही जाती है ऐसे में लगतार कप से छुटकारा दिलाने वाली दवाओं को लेना ठीक नहीं है जाद अधा डॉक्टर भी दवाओं को लगतार खाने के लिए मना करते हैं तो इस सिच्वेशन में घरेलोन उसके आपकी काम आ सकते हैं की मदद से आपको प्रेगनेंसी के दोरान होने वाली कप्स की समस्या से छुटकारा मल सकता है नमस्कार आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई और मैं हूँ आप सभी के साथ कृतिका देखे अलसी महिलाओं के लिए फायदे मद होती है वहीं प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली कप्स की समस्या में ये रहत दिला सकती है अलसी के बीजों में खास गुण होते हैं जो स्टूल को धीला कर निकलने में मदद करते हैं अब आप अलसी को कैसे खाएं वो भी जान लेते हैं दिखे अलसी का पाउडर बना कर रख लें रोजाना एक चम्मच अलसी को हलके गुनगुने पानी के साथ खाएं खाने के बाद करीब एक गिलास पानी पी ले इससे रहत मिलेगी या फिर अलसी के बीज को तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर लग दे रात को सोने से पहले इन भीगे बीजो को पानी के साथ खा ले इसे खानी से कप्स की समस्या में रहत मिलेगी वही पेट की तेल से आप मालिश भी कर सकते हैं जिहां सुबह उठने के बाद पेट पर तेल की मालिश करने से भी कप्स की समस्या में रहत मिलेगी एक से दो बूंद एजेंशियल ओयल की बूंद को नायर या सरसु के तेल में मिक्स करें फिर हलके हाथों से नाभी किया असपास उंगलियों की मदद से गोल घुमाते हुए पीट की मालिश करें ऐसा करने से स्टूल को पतला होकर बाहर निकलने में मदद मिल दी है हला कि पेट की मालिश करते समय ध्यान रखें कि पेट पर दबाव नहीं डालना है बस हलके हाथों से ही मालिश करनी है जिससे बच्चे को नुकसान ना हो सिंधा नमक भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं सिंधा नमक में रेचक गुण होती हैं जो कप्स की समस्या से छुटकार दिलाने में मदद करते हैं दो तरह से सिंधा नमक को प्रेग्नेंसी में इस्तिमाल करें सबसे पहला रोजाना एक गिलाज गुनगुने पानी में सेंधा नमक मिला कर पीने से कप्स की समस्या में आराम मिलेगा साथे किसी टब में पानी ले और उसमें सेंधा नमक मिला कर पानी में करीब 20 मिनट तक बैठे ऐसा करने से कप्स को दूर करने में मदद मिलेगी वही कप्स की समस्य अगर आपको होती है तो आप फाइबर वाले फूट्स को ज़्यादा खाएं, फल और सब्जियों को ज़्यादा मात्रा मेली, लिक्विट और पानी धेर सारा पीएं, प्रेगनेंसी में वॉक, यूग और हलके व्यायाम को ज़रूर करें, ये सारे कप्स की समस्या में छुटकारा दिलाने में आपकी मदद करेगा, तो और भी ऐसी वीडियोज को देखने के लिए आप जुड़ रहे हमारी साथ, तब तक के लिए नमस्कार